के विद्यार्थियों को इस महीने के सिलेबस में आगे बढ़ाते हुए यूनिट नंबर पाँच आंट में सुधीर भदौरिया आगे इस पाठ को शुरू कर रहा हूँ। यह पाठ किस दृष्टि से इम्पोर्टेंट है वो पहले मैं आपको बता दूँ। इसमें सभी लोगों को किस तरह से टीम वर्क करना चाहिए उसके बारे में बताया जाएगा। The following behaviour was noticed by a scientist who was making a study of ant. मतलब ये जो निम्नलिखित आचरण है ये वैज्ञानिक के ध्यान में आया है, तो उन्होंने चींटियों के विषय में एक अभ्यास किया है। अ नंबर ऑफ आंट्स, एक कई संख्या में चींटियाँ जो were down in the pits. Pits मतलब एक प्रकार से होल, छिद्र को कहते हैं कि भी एक छोटे से छिद्र के अंदर असंख्य चींटियाँ होती। Where they had killed some flies, flies मतलब किसी भी तरह का उड़ने वाला जीव यानी कि मक्खी, एंड अदर इंसेक्ट मतलब जीव जंतु, मतलब जिसके अंदर वे कुछ मक्खियों को या अलग-अलग प्रकार के जंतुओं को मारकर अपने भोजन के रूप में रखती हैं। The ants began fetching, fetching मतलब ब्रिंग, लाना, the small bit of these insect up to their ant hills. अब आंट हिल का मतलब होता है हीप ऑफ क्ले, मतलब जहाँ पर चींटियाँ अपना छिद्र बनाती हैं वहीं पर ही एक रेत का ढेर इकट्ठा होता है। तो ये सभी चींटियाँ उस जंतु के छोटे से टुकड़े को, बिट्स मतलब एक छोटा सा टुकड़ा, उसे रेत के टीले के छिद्र तक लाती है। This was a arduous work for them. Arduous का मतलब होता है डिफिकल्ट, यह उनके लिए कठिन कार्य है। The sides of the pit were steep, जो किनारियां हैं उस छिद्र की वो बहुत छोटी तीर्ख तीखी हैं। कंसिडरिंग, ध्यान रखना, द साइज ऑफ आंट्स मतलब बिल्कुल चींटियों के आकार का ध्यान रखते हुए, the load मतलब भार वजन, they were carrying were very heavy, जो वजन जो कि एक इंसेक्ट का जो है वो बहुत भारी होता है उठाने में। It was as if a group of man were carrying a weight of 200 pound, मतलब ये बिल्कुल ऐसा है जैसे कि एक लोगों का समूह ये 200 पाउंड जितना वजन एक प्रत्येक उठा के ले जा रहा हो। And climbing a cliff, cliff मतलब एक प्रकार की एक, अ, छोटी चट्टान एक समय में उठा रहे हैं। These are ants that do farming. कभी कभार कुछ ऐसी भी चींटियां देखी गई हैं जो अलग-अलग प्रकार के कार्य करती हैं, जिन्हें हम कहते हैं farming ant. You may know that it was a big leap for human progress when man gave up being a full time hunter. मतलब ये एक हमारे लिए बहुत बड़ी प्रगति होगी कि जब मनुष्य ने हंटर मतलब शिकारी, यानी पूरे समय के शिकारी के कार्य को छोड़कर एंड टुक अ फार्मिंग और खेती-बाड़ी शुरू करी थी। सीमिंगली प्रतीत होता था the umbrella ant of South America have taken the same step in their small way. बिल्कुल के खेती-बाड़ी की तरह ही साउथ अमेरिका की अम्ब्रेला आंट मतलब छतरी वाली चींटी बिल्कुल इसी तरह का कार्य एक छोटे पैमाने पे करती हैं। They are called that by that name. अब इनको अम्ब्रेला आंटी क्यों बुलाया जाता है? क्योंकि दे आर ऑफन हमेशा seen carrying a large piece of leaf over their heads like umbrella. अब लार्ज पीस मतलब एक बड़ा टुकड़ा, लीफ मतलब पत्ती, हेड मतलब सिर, यानी ये चींटियाँ अक्सर अपने सिर के ऊपर एक बड़े पत्ती के टुकड़े को बिल्कुल छतरी की तरह लेकर चलती हैं। They take these pieces of leaf to their nest, nest मतलब घोंसला, इस टुकड़े को वे अपने घोंसले तक ले जाती हैं पत्ती के। वेयर दे चेव, चबाने को कहते हैं chew, where they chew them up nicely, बहुत अच्छी तरह से इन्हें चबाती हैं। आफ्टरवर्ड्स, उसके बाद, they make beds of these chewed up leaves, ये जो चबाई हुई पूरी तरह से पत्तियां होती हैं उनका बेड मतलब एक बिस्तर बनाती हैं। ऑन these beds, इन बिस्तरों पर grows a kind of fungi, एक प्रकार की फफूंद उत्पन्न होती है, which is food of ant, जो एक चींटियों का भोजन भी है। अब अगली चींटी है, देन बाद में there are ants that domesticate cows. Domesticate मतलब एक प्रकार के घरेलू पालतू, एक पालतू गाय की तरह जैसे मिल्क देम जो से दूध देती हैं। What we have called cow are a kind of green fly, मतलब जैसे कि हम एक, एक प्रकार से गाय जिसको हम एक प्रकार से हरी तितली भी कह सकते हैं। These are found on rose leaves, rose मतलब गुलाब की पत्तियों पर पाई जाती हैं, और on the leaves of beans, किसी तरह से मटरों के भी ऊपर पाई, यानी कि मटर की फली के ऊपर भी पाई जाती हैं। They give out a sweet honey, ये बदले में मीठा शहद देती हैं, जैसा तरल like a liquid, which the ant relish a lot. Relish का मतलब होता है इंजॉय, ये एक, एक ऐसा द्रव्य होता है जिस पर अधिक मात्रा पे उन चींटियों को आनंद मिलता है। So the ant take these green flies to their nest, तो ये चींटियाँ इन हरी तितलियों को अपने घर तक, घोंसले तक ले जाती, कीप देम there, वहीं उन्हें रखती हैं और उन्हें भोजन खाती हैं। Ants are told play games, चींटियां हैं वे खेलती भी हैं। Nourish their sick and bury their deads. Nourish sick मतलब सिक यानी कि बीमार चींटियों का पोषण भी करती हैं। ब्यूरी मतलब किसी प्रकार से ज़मीन में गड्ढा खोदना, तो ब्यूरी देयर डेड्स मतलब कि उनकी मृत चींटियों को वे ज़मीन में डालती हैं, गाड़ती हैं। They see that each one in the nest does its share of work, ये भी ध्यान देती हैं कि हर चींटी, शेयर मतलब हिस्सा, अपने काम का हिस्सा प्रत्येक चींटी को अपने घोंसले में करना है। And that no one is allowed to be indolent, indolent मतलब लेजी, यानी किसी भी चींटी को आलसी रहने की आज्ञा नहीं है। ऑल दिस सजेस्ट that, ये सब क्या सूचित करता है, that ant have a highly developed social sense, कि भी चींटियों में एक उच्च विकसित सामाजिक बुद्धि है, परहैप्स शायद सम सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट यानी कि सरकार संचालन का एक प्रणाली है। There are ants that keep the other ant as a slave. Slaves मतलब गुलाम। ऐसी भी कुछ चींटियां हैं जो दूसरी चींटियों को गुलाम रखती हैं। One such type is powerful red ant, ऐसी एक शक्तिशाली लाल चींटी है which is found in Europe, जो कि यूरोप में पाई जाती है। Their slaves are taken from a type of black ant. ये जो चींटियां हैं लाल, वे काली चींटियों को अपने गुलाम के रूप में लेती हैं, which is smaller in size, जो, आ, लाल चींटियों से आकार में छोटे होते हैं। When the red ant want slaves, जब लाल चींटियां गुलाम चाहती हैं, they ambush their eggs. Ambush का मतलब है अटैक, यानी ये लाल चींटियां काली चींटियों के घोंसले पर हमला करती हैं। Abduct some of their eggs, abduct का मतलब होता है कैरी ऑफ, तो उनके घोंसले में से कुछ अंडों को वे कैरी ऑफ मतलब उठा ले जाती हैं। When these eggs hatch in the red ants nest, hatch मतलब किसी तरह से हम सेना, तो जब ये लाल चींटियां इन अंडों को सेती हैं, गर्मी देती हैं अपने घोंसलों में, the black ants which come out are treated as a slave, जो काली चींटियां इन अंडों से बाहर निकलती हैं उन्हें गुलामों की तरह रखा जाता है। फ्रॉम their birth, उनके जन्म से, they are taught to obey, काली चींटियों को उनके जन्म से सिखाया जाता है आज्ञा का पालन। They are compelled to drudgery, compelled मतलब दबाव डालना, फोर्स, ड्रगडरी मतलब लेबर वर्क, उन्हें मजदूरी के काम को करने का दबाव डाला जाता है। They have even to carry about their masters on their back, कभी कभार तो अपने मालिक को उनको अपनी पीठ पर भी उठाना पड़ता है। How surprisingly human, आश्चर्य है मनुष्यों को इस चीज़ का। The most ferocious kind of ants are the driver ants of Africa. Ferocious मतलब भयानक, एक भयानक प्रकार की चींटी है जो कि कहलाती है ड्राइवर और पाई जाती है अफ्रीका में। They have no fixed home, इनका कोई निश्चित घर नहीं है, but are always on the move, पर परंतु हमेशा चलती रहती हैं। They are completely blind, वो पूरी तरह से अंधी हैं, but they march in long line, march मतलब आगे कूच, परंतु वे आगे कूच एक लाइन में करती हैं। मैनी मिलियंस अलोंग, कई लाखों की संख्या में अलोंग एक साथ, and they devour any animal, devour का मतलब होता है ईट यानी कि खाना, वे किसी भी प्राणी को, पशु को खा सकती हैं। That happens to be in their path मतलब मार्ग, उनके मार्ग में आने वाले किसी भी पशु को खा सकती। Even large animal like tiger, भले ही कोई बड़ा पशु टाइगर हो, एलिफेंट हाथी हो, live in fear of them, इनके डर में वे जीते हैं। ऑफन अक्सर, if a Python अजगर, unable to move after swallowing, swallowing मतलब निगलना, his dinner, मान लो कोई एक अजगर है अपना रात्रि भोजन निगल कर वो हिल डुल नहीं सकता है, happens to be in the path of marching lion, और हो सकता है वे इन ड्राइवर चींटियों के मार्ग पर यदि आ जाए, then these creatures eat both the python and the animal in its stomach. Stomach मतलब पेट, तो यह चींटियाँ उस अजगर के साथ उसके पेट में रहे पशु को भी खा जाती हैं। The villagers of Africa tell story about the babies, जो अफ्रीका के गांव के लोग हैं वे अक्सर बच्चियों की बात करते हैं कहानियों में, who have been eaten, जो खाई जा चुकी हैं, बाय आंट्स, ये ड्राइवर आंट्स के द्वारा खाई जा चुकी हैं। And these stories may well be true, और ये सभी कहानियाँ शायद सही हैं। When an army of driver ants enters a house, मान लेते हैं जब कभी भी किसी घर में ये ड्राइवर चींटियों का प्रवेश होता है, the people flee, flee मतलब रन अवे, भाग जाना, लोग वहाँ से भाग जाते हैं, इनटू the forest, जंगलों में, एंड स्टे, रुकना, there until the ants have pass, जब तक कि चींटियाँ वहाँ से गुजर नहीं जाती तब तक वे जंगल में रहना पसंद करते हैं। When the people come back, जब लोग वापस आते हैं, they find that, वे पाते हैं, that every insect, प्रत्येक जंतु, एंड स्पाइडर, मकड़ी, इन the house, घर में, हैज़ बीन क्लियर्ड अवे, पूरी तरह से खत्म हो चुकी होती है। तो इस पाठ के अंतर्गत एक छोटे से सूक्ष्म जीव की जानकारी हमें प्राप्त हुई है। धन्यवाद।